यॉर एक्सेलेंसी राश्ट्रपति पूतीन सम्मानित अतिजीगान नमस्कार मुझे खुशी है कि वल्दी वस्तोक में आउजित किया जा रहा है साथवे इस्टन इकनोमिक फोरम में आपसे वर्चुल रूप से जुढने का मोका मिला इसी महिने वल्दी वस्तोक में भारत के कंसलेट की स्थापना के तीस वर्ष पूरे हो रहे है इस शहर में कंसलेट खोलने वाला पहला देश भारत ही था और तब से यह शहर हमारे समंधों के कई माइल्स्टोन का साक्षी रहा है फ्रेंट्स 2015 में स्थापित किया गया यह फोरम आज रश्यन फारिस के विकास में अंतराश्टिय सहयोग का एक प्रमूख वैश्विक मंच बन गया है इसके लिए मैं राश्पति पुतीन की दुरदर्शिता का अभिनंदन करता हूँ और उन्हें बधाई भी देखता हूँ 2019 में मुझे इस फोरम में रूबरू हिस्सा लेने का मोखा मिला था उच समय हमने भारत की एक फार इस नीती की गोष्णा की थी और परणाम स्वरू रश्यन फार इस के साथ विबिन्नक शेत्रों में भारत का सहयोग बढ़ा है आज यह नीती भारत और रूस की स्पेशल एंड प्रिविलेज स्ट्रेजिक पार्टरशिप की एक प्रमुक्स तंब बन गई है फ्रेंड्स चाहे हम इंटरनेस्ट्रल नौर्ड साउथ कोरिडोर की बात करें चिन्य वल्दी वस्तोक मेरिटाइम कोरिडोर की या नौर्दन सी रूट की भविश्य में कनेक्टिविटी हमारे समंधों के विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाएगी भारत आर्केटीक विश्यों पर रूस के साथ अपनी भागीदारी को मजबूत करने के लिए इच्छुक है उर्जा के खेत्र में भी सहयोग की अपार संभावना है उर्जा के साथ साथ भारत में फार्बा और डाइमन्स के खेत्रों में भी रश्यन फार इसके महत्वपूर्ण निवेश किये हैं रूस कोकिंग कोल की सप्लाई के माध्यम से भारतिय स्टील इंडिस्टी के लिए एक महत्वपूर्ण भागिदार बन सकता है हमारे बीच टाइलेंट की मोबिलिटी में भी अच्छा सहयोग बन सकता है भारतिय प्रतिभा ने विश्व के कई साधन संपनक्षेत्रों के विकास में योगदान दिया है मुझे विश्वास है कि भारतियों की प्रतिभा और प्रोफेशनलिजम से रश्यन फारिस्ट में तेजी से विकास आ सकता है फ्रेंड्स भारत के प्राचिन सिध्धांत वसुधैव कुटुम कम ने हमें विश्व को एक परिवार के रूप में देखना सिखाया है आज के ग्लोबलाइज वर्ल्ड में विश्व के किसी एक हिस्से की घटनाए पूरे विश्व पर प्रभाव पैदा करती है यूक्रेन संगर्ष और कोविड महमारी से ग्लोबल सप्लाइज चेंज पर बड़ा असर पड़ा है फूड ग्रेंड, फर्टिलाइजर और फ्यूल की कमी विकांसिल देशों के लिए बड़ी चिंता की विश्व है यूक्रेन संगर्ष की शुरुवात से ही हमने डिप्लोमसी और डायलोग का मार्ग अपनाने की आवश्रक्ता पर जोर दिया है हम इस संगर्ष को समाप्त करने के लिए सभी शांतिपून प्रयासों का समर्थन करते हैं इस सम्मन में हम अनाज और फर्टिलाइजर के सुरक्षित निर्यात समंदित हाल की सहमती का स्वागत भी करते हैं मैं एक बार फिर राश्पति पुतीन का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस फोरम को सम्मोधित करने का आउसर दिया और इस फोरम में उपस्तित सभी भागीदारों को हार दिक शुब कामनाय देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद